दृश्यम फिल्म के तर्ज पर Kanpur के एकता हत्याकांड की जांच जैसे जैसे आगे बढ़ती जा रही है, वैसे ही वैसे मामला और भी ज़्यादा उलझता जा रहा है। इस उलझन के पीछे कारण क्या है? इसके पीछे दो सबसे बड़े कारण हैं जो आज हम आपको बताते हैं। सबसे पहली बात तो ये कि ये जो लाल रंग की आप बिल्डिंग देख रहे हैं, यही इसी के नीचे गड्ढा खुदा हुआ था और यहीं पे एकता का शव दबा कर रखा गया था आरोपी विमल सोनी द्वारा। और दूसरी बात ये कि इसके बिल्कुल बगल की दीवार से ये रास्ता अंदर जाता है और इस ये रास्ते जो जा रहा है वो डीएम आवास की तरफ जा रहा है, ये वो रास्ता है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर विमल सोनी की मोटरसाइकिल खड़ी हुई है। आपको हम दिखाएं तो वो जो मोटरसाइकिल खड़ी हुई है फोर टू सेवन फाइव, ये विमल सोनी के नाम पर रजिस्टर्ड है और ये मोटरसाइकिल यहाँ पर अभी से नहीं बल्कि कई महीनों से खड़ी हुई है। सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि जब इतना ज़्यादा सिक्योरिटी वाला जोन है, इस पूरे कंपाउंड में अधिकारी रहते हैं चारों तरफ और वहाँ पर इस पुलिस की सुरक्षा रहती है, ऐसे में कोई गाड़ी इतने महीनों से यहाँ पर खड़ी हुई है, ये कैसे संभव है? दूसरी सबसे बड़ी बात, अगर हम आपको ये बताएं कि जब ये सारा मामला उठा था तब ये कहा गया था, जिलाधिकारी कार्यालय की तरफ से भी बताया गया था कि ये जो रास्ता है ये डीएम आवास नहीं कहलाता है, ये वाला जो गेट है ये डीएम आवास नहीं कहलाता है, बल्कि जो दूसरा गेट आपको दूर दिख रहा है वो कैंप ऑफिस का गेट है और उसके बाद जो तीसरा गेट आएगा वो डीएम आवास का गेट आएगा। और ऐसा बताया जाता है कि ये यहाँ पर जो गेट है ये पब्लिक के लिए है, यानी पब्लिक को अगर जाना हो यहाँ से तो आराम से जा सकती है। अगर हम लोग जाने की कोशिश करेंगे तो शायद हम लोग को जाने को ना मिला जाए। भैया यहाँ से अंदर जा सकते हैं क्या हम लोग? है भैया, क्या किसी की अनुमति लेनी पड़ेगी? किस किसकी? हम लोग ऐसे नहीं जा सकते अंदर। तो ये तो बताया गया था कि ये पब्लिक प्लेस है यहाँ से लेके वहां तक, तो उसमें फिर जाने में क्या दिक्कत है? अगर हमें हमें भी काम है तो हम जा सकते हैं। मतलब ये पब्लिक प्लेस वैसे ओपन पब्लिक प्लेस नहीं है। तो देखिए, हमने यहाँ से जाने की कोशिश ज़रूर की, लेकिन यहाँ पे बताया गया कि आप ऐसे नहीं जा सकते हैं, अगर आपका कोई काम है और अंदर से अनुमति होगी तो ही जा सकते हैं। तो इसके एक बात तो बिल्कुल साफ हो जाती है कि ये पब्लिक प्लेस तो नहीं है, क्योंकि पब्लिक प्लेस में जाने के लिए किसी अधिकारी की अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं होती है। और ये मोटरसाइकिल यहाँ पर इतने महीनों से क्यों खड़ी हुई है? और चलिए, महीनों से खड़ी हुई थी कोई बात नहीं, जब ये शव बरामद हुआ, जब ये सारी बात आई, उसके बाद भी इसको जांच में क्यों नहीं लिया गया, ये सबसे बड़ी बात है। अब आपको हम एक तीसरी महत्वपूर्ण बात और बता देते हैं। वो महत्वपूर्ण बात यह है कि विमल सोनी को रिमांड पर लिया गया है, पुलिस 48 घंटे की रिमांड है, पुलिस उससे पूछताछ कर रही है। और सबसे बड़ी बात यह कि पूछताछ की कोई भी जानकारी पुलिस की तरफ से नहीं मिल पा रही है, लेकिन एक जानकारी मिली है कि ये जो गड्ढा खोदा गया था ये पुताई के लिए, जो पुताई की सीढ़ी लगानी थी उसके लिए खोदा गया था। अब सबसे ज्यादा हास्यास्पद बात यह है कि ऐसी कौन सी सीढ़ी होती है जिसको लगाने के लिए 10 फीट का गड्ढा खोदा जाए।
और दूसरी बात, अगर सीढ़ी के लिए गड्ढा खोदा भी गया था तो वो ज़्यादा से ज़्यादा चार इंच, छः इंच, आठ इंच या बहुत ज़्यादा हुआ तो एक फीट का गड्ढा पर्याप्त होता है। तो अगर ये खोदा भी गया था तो उसके बाद का जो पूरा आ, सात फीट, छः फीट, आठ फीट का गड्ढा गड्ढा था जो कि शव को गाड़ने के लिए था, फिर वो कहाँ से खोदा गया, वो भी 45 मिनट के अंदर, क्योंकि पुलिस के अनुसार यहाँ पर विमल सोनी 45 मिनट अंदर रहा था। तो ये बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिनके अभी तक जवाब नहीं मिल पा रहे हैं। 48 घंटे की रिमांड पर विमल सोनी है, उससे पुलिस लगातार पूछताछ कर रही है। और अब देखने वाली बात ये होगी कि वाकई में सिर्फ विमल सोनी इसके पीछे, इस पूरे हत्याकांड के पीछे जिम्मेदार है या उसके कोई अन्य साथी भी साथ में हैं जो कि इसके साथ शामिल हो सकते हैं। और ये सारी बात तभी पता चल पाएगी जब इस पूरे मामले का सही सही खुलासा होगा। अनुराग अग्रवाल, TV9 Kanpur.